तो नमस्कार दोस्तों वेलकम बैक टुभी मोटोशन तो जैसा कि आप सबने टाइटल में देखा होगा आज हम बात करने वाले टाटा पंच एम्टी के ड्राइव रिव्यू के बारे में हवार पास है एम्टी का टोप वेरिंट और मैं आप सबसे शेर करूंगा इस गाड़ी का ड्राइब experience positives negatives mileage test तो यह सब आप से शेर करने वाला हूं लेकिन वीडियो स्टार्ट करने सब्सक्राइबर बच्चे 50 कोने में तो हमें सब्सक्राइब करके motivate जरू करेंगा क्योंकि काफी मेनत करी है इस गाड़ी के वीडियो के लिए इस गाड़ी के ड्राइब रिव के लिए काफी दूर तक आया है तो हमें motivate करना मत बुलेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करते हैं इसके ड्राइब वीडियो से यानि कि जो मुझे sitting comfort लगाना इस driver seat का वो upper segments से भी अच्छा लगा है जो upper segments की जो गाड़िया मैंने चलाई है उससे भी मुझे better लगा यहां पर तो यहां पर टाटा ने जो है काफी ज़दा अच्छा काम और seat पे बैठने के बाद जो मुझे front view मिल रहा है वो काफी ज़द होता है कि driver जो corner है वो अच्छा दिखता लेकिन जो co driver corner उतना अच्छा ने दिखता तो यहां पर दोनों बड़े अच्छे से दिख रहे हैं सिर्फ sitting height feature के लिए आपको अपर वेरेंट पर जाने की जुरूद नहीं है अगर आपकी height जो साढ़े 5 अबव है तो default height जो seat है वो क top variant है एमटी का और इसको चलाने का तुरीका थोड़ा लगया brake दबा के आपको start करना होता है अभी neutral mode में हम और यह कर दिया हमने automatic में तो चलिए start करते हैं तो यहाँ पर मैंने अभी race पे पैद नहीं रखा है नॉर्मली आपको starting में creep function मिल जाता है जिससे जो गाड़ी automatically चलती है आपको race दबाने की जुरूद में होती अगर आप start कर रहे है गाड़ी drive करना या आप city में है तो इससे जो आपको काफी help मिलती है तो बात कर लेते है इंजिन की तो यहाँ पर जो हमें इंजिन मिलता है 1.2 लिटर पेट्रोल रेवर्टान इंजिन मिल जाता है जिसमें हमें मिलती है 86 PS की power 113 एनम ऑफ टॉक और यह इंजिन जो हमें डाइनपरोन और टेक्नोलोजी के साथ मिल जाता है जिसमें जो आपकी speed है 0 to 60 वो काफी जल गेर शिफ्ट में आपको थोड़ा आइडिया लगता है लेकिन हाइवे पर बिल्कुल नेगलीजिबल हो जाता है हाइवे पर काफी जादा स्मूध चलते हैं गेर्स का इतना जादा पता नहीं चलता है तो ओवरोल जो एम्ट का यहाँ पर जो हमें experience हो रहा है वो काफी जा जाता बैटर माइलेज चाहिए तो आपको इको मोड में ड्राइब करना होगा इस गाड़ी में हमें traction प्रो मोड मोड मिल जाता है जिसमें आपकी गाड़ी जो है ब्रेकिंग के टाइम बिल्कुल भी डोलती नहीं है और यहां ब्रेकिंग की बात आगे है तो ब्रेकिंग मे गाडी बिल्कुल जो है एंड टाइम पे बिल्कुल गाड़ी रुख जाती प्रोग्रेसिवली यहां पे ब्रेक्स लगती है तो फोट्राइफिक डैफिनेटली एंप्र इस गुड अगर आपकी सिटी में काफी ज़ाओ ट्रैफिक रहता है आप सिटी में ड्राइब कर रहे बात करूं तो यहाँ पी वाइब्रेशन जी है वह बिलकुल हमें फील नहीं हुई इस गाड़ी में चलाते हुए है तो इस गाड़ी में हमें फ्रेंट में डिस्क लेक्स मिल जाती है रियर में ड्रम बेक्स मिल hơn और यहाँ पे टर्रस की पात करो तो turning radius दो काफ押ी ज़ादा अक्षा है आपको काफी एप योजादा करें तो हैंनि बात करें dengan काफी ज़ादा आपको handling ड्राइब किया इससे पहले भी हम जो इस गाड़ी को 30-40 km चला चुके है तो यहां जो important question mileage की बात करें तो हमने trip meter reset किया था starting में तो हमें जो mileage मिली थी वो 17.5 के आसपास मिली थी हलाकि meter में 16 प्लस शो हो रही है यह तब की है जब हमने इस गाड़ी को काफी roughly चलाया काफी देर तक हमने इसे off-road पे चलाया और उसके बाद हमने high speed पे braking test किया तो उस time पे mileage reduce हुई है तो यहां पे आप देख सकते हैं 16 प्लस की mileage है हमें वो मिल चुकी है और यहां बात करें हम suspension की तो अभी भी हम जो है इस गाड़ी को off-roading पे चला रहे है तो काफी अच्छे से एब्जोब कर रही है यह गाड़ी path holes को आपको जादा पता नहीं चलना है अगर काफी जादा बड़ा काफी स्मूथ है और एक चीज में आपको बता दूं कि इस गाड़ी को चलाते हैं आपको visibility की दिक्कत नहीं आने वाली है खासकर A pillars की वजह से जो A pillars की वजह से कुछ गाड़ी में आपको broader मिलता है तो जिसकी वजह से जब आप गाड़ी को turn करते है तो आपको visibility में दिक्कत आती है लेकिन यहां पर आपको वह problem बिल्कुल भी नहीं आने वाली है तो यहां पर आपको बिल्कुल भी आवाज नहीं आने वाली है ना ही high speed पे और ना ही low speed पे इसके लावा Tata ने जो काफी अच्छा काम किया है वह engine side से जो noise है वो बिल्कुल negligible है काफी अच्छा जो है यहां पर refinement के टाटन है तो चलिए बात कर लेते है pros and cons कि क्या हमें positive लगे क्या negative लगे तो यह आपको बता दूँ कि जो positive है वो इसमें काफी अच्छे हमें features मिल जाते है era connected technology मिल जाती है traction pro mode मिल जाता है amt में और sitting comfort जो है वो काफी ज़दा अच्छा ह है mileage अच्छी मिल जाती है तो overall हमें amt में यह काफी अच्छा package मिल जाता है तो यह सारे हमें positive लगे और यहां negatives की बात करूँ वह यह की अगर हम इस गाड़ी के front design की बात करें तो यह टाटा की बाकी गाड़ियों के तरह थोड़ा मिलता चुलता है जो की शाय चेंज करते त बहतर होता बाकी आप हमें comment करके जुरूर बताए कि आपको कैसे लगा इसका front design और क्या बाकी गाड़ियों की तरह similar होना चाहिए था या फिर नहीं और दूसरा जो कौन हमें लगा वह यह की इस गाड़ी में हमें diesel engine option देखने को नहीं मिलता तो चलिए बात कर लेते कि क्या यह गाड़ी आपको खरीदनी चाहिए या फिर नहीं तो यह गाड़ी जो एक complete package है features का safety का mileage का तो definitely आपको यह गाड़ी जो खरीदनी चाहिए क्योंकि इस price range में इस segment में यह गाड़ी जो हमें best safety और best features का combination प्रवाइड करती है तो यह था टाटा पंच का drive experience जिसमें मैंने आ highlights positives negatives क्या है आपको गाड़ी खरीदनी चाहिए या फिर नहीं तो वीडियो अच्छी लिगे तो subscribe करना बिल्कुरी मत बोलेगा तो मिलते हैं जल्दी एक लिए वीडियो के साथ so thank you guys for watching this video thank you Jai Hind